Best powerful smartphone under twenty five thousand rupees. तो हाई दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए video पे। अगर आप पच्चीस हजार रुपये में एक ऐसा स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं जिसमें आप गेमिंग वगैरह कर सके, तो मैंने आपके लिए top five best powerful smartphone को सिलेक्ट किया है, जिससे आप खरीद सकते हैं अभी के टाइम पे पच्चीस हजार के अंडर में। वैसे तो पच्चीस हजार के अंडर में आपको काफी सारे फोन मिल जाएंगे, बट मैंने काफी खोजबीन करने के बाद ये पांचों स्मार्टफोन को सिलेक्ट किया है। इन सभी फोन में आप गेमिंग तो करेंगे ही, इसके अलावा कैमरा भी काफी बढ़िया मिलेगा एंड उसके साथ ओ I S का भी सपोर्ट होगा, और इसके अलावा भी काफी सारे अच्छे अच्छे फीचर्स दिया गए हैं इन सभी फोन में। तो इस हिसाब से अगर आपको पच्चीस हजार के अंडर में एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए या फिर एक अच्छा पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन ही चाहिए, तो आप इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। तो इन सभी फोन के बारे में पूरी जानकारी देंगे आपको डिटेल्स में, तो ज्यादा टाइम आपका ना गंवाते हुए चलिए video को कर लेते हैं स्टार्ट।
नंबर पाँच।
अपने लिस्ट के पांचवें नंबर पे आता है Redmi की तरफ से Redmi Note 12 Pro 5G। दरअसल आखिरी नंबर वाले फोन से स्टार्ट करेंगे, घटते घटते एक नंबर तक जाएंगे और ऐसे में जानने में आपको आसानी होगा कि कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट हो सकता है। खैर, अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार रुपये में एक अच्छा लेटेस्ट पावरफुल स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फिर चलिए देखते हैं क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है। तो ये फोन जो है ना ग्लास बॉडी के ही साथ आता है और सेवन पॉइंट नाइन एम एम का थिकनेस है, जो कि काफी पतला लगता है फोन देखने में, और एक सौ सतासी ग्राम इस फोन का वेट भी है। वेट को लाइट वेट ही कह सकते हैं। तो बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन वगैरह काफी औसम लगता है देखने में इस फोन का। इस फोन में थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला हेडफोन जैक मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर्स दिया गया है। इस फोन में एक साथ डबल सिम लगा सकते हैं एंड एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा इसमें। और इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो एम आई यू आई थर्टीन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का मेन मेन फीचर्स का। इस फोन में सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का full H D plus OLED display देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी है। नाइन हंड्रेड नीट्स का पिक ब्राइटनेस भी मिलेगा, जिससे अगर आप फोन को धूप वगैरह में भी यूज करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। बात की जाए स्मूथनेस की तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का screen refresh rate and two forty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। ये स्मूथनेस खास करके गेमिंग के लिए काफी सही है। बात करेंगे प्रोसेसर का तो मीडियाटेक डायमेंसिटी टेन एट्टी वाला एक अच्छा पावरफुल फाइव जी प्रोसेसर मिलेगा। ये प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है एंड पांच लाख प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। कोई डाउट नहीं है, प्रोसेसर पावरफुल मिलेगा। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। बात करेंगे बैटरी का तो इनमें पांच हजार एम एच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर को। एंड ये फोन आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा एंड आपको अच्छा खासा बैकअप भी मिल जाएगा। बात करते हैं कैमरा का, तो इस फोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा पचास मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा आठ मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा दो मेगापिक्सल का है जो कि माइक्रो सेंसर है और सेल्फी कैमरा सोलह मेगापिक्सल का दिया गया है। प्राइमरी कैमरा का वन पॉइंट एट का अपर्चर है एंड उन्हीं में ओ I S का भी सपोर्ट मिलेगा। सोनी I am x seven six six वाला सेंसर देखने को मिलेगा इसमें। तो कैमरा नो डाउट इस फोन का काफी तगड़ा लेवल का मिलेगा, जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर सकते हैं। इसके अलावा पीछे का कैमरा से फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफ एस पर एंड टेन एटी पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं सिक्सटी एफ एस पर। तो कैमरा बढ़िया मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का, तो इस फोन में सिक्स जीबी का रैम एंड वन ट्वेंटी eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये इस फोन का बेस वेरिएंट है और यही वाला वेरिएंट फिलहाल के टाइम पे आपको मिल जाएगा चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में। अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार रुपया में एक अच्छा लेटेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप इस फोन को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए video में आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर चार।
अपने लिस्ट के फोर्थ नंबर पे आता है रियलमी की तरफ से Realme 10 Pro Plus 5G। जी हाँ दोस्तों, ये फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है और इस प्राइस रेंज के हिसाब से इनमें सभी फीचर काफी तगड़ा लेवल का मिलेगा। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, चलिए एक एक करके डिटेल्स में जान लेते हैं। तो ये फोन भी जो है ना प्लास्टिक बिल्ड पे ही बना हुआ फोन है एंड इस फोन का वेट एक सौ बहत्तर ग्राम है, जो कि एक अच्छा लाइट वेट फोन कह सकते हैं। और सेवन पॉइंट सेवन एम एम का थिकनेस है, जो कि काफी पतला सा फोन है। तो डिजाइन वगैरह को आप अपने हिसाब से देख सकते हैं एंड लाइट वेट फोन है। इसके अलावा इनमें कोई भी हेडफोन जैक नहीं मिलेगा और ना ही एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड लगाने का कोई ऑप्शन है इसमें। आई I mean mean, इस फोन में केवल दो सिम को ही लगा सकते हैं। इसके अलावा फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो Realme UI 4.0 के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड 13 पर बेस है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का कुछ मेन मेन फीचर्स का। इस फोन में 6.7 इंच का full H D plus AMOLED display मिलेगा, जिसमें 120 हर्ट्ज का screen refresh rate and 360 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है, जो कि ये चीज गेमिंग के लिए काफी बढ़िया है। एंड इस फोन में गेमिंग आप काफी स्मूथली कर भी पाएंगे। 800 नीट्स का पीक ब्राइटनेस मिलेगा, जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी है। ये तो हो गया डिस्प्ले। डिस्प्ले नो डाउट बढ़िया है। अब बात कर लेते हैं इस फोन का कैमरा का। तो इस फोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। एंड आप पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 60 एफपीएस पर। तो नो डाउट कैमरा इस फोन का बढ़िया मिलेगा, जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी इससे कर सकते हैं। बात करेंगे प्रोसेसर का, तो मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 वाला एक अच्छा पावरफुल 5G processor मिलेगा, जो कि यह प्रोसेसर 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है और पांच लाख तीस हजार प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है। तो इस हिसाब से अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहते हैं तो अच्छा खासा गेमिंग इसमें कर सकते हैं। बात की जाए बैटरी का, तो पांच हजार एमएच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है 67 वाट का चार्जर को एंड ये चार्जर आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा एंड आपको अच्छा खासा बैकअप भी मिल जाएगा। बात करते हैं रैम स्टोरेज का, तो छह जीबी का रैम एंड एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये जो है ना इस फोन का बेस्ट फ्रेंड है और यही वाला वेरिएंट फिलहाल के टाइम पे आपको मिल जाएगा चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया में। अगर आपको अभी के टाइम पे पच्चीस हजार रुपये में एक अच्छा ऑलराउंडर टाइप का बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप इस फोन को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज कोई नहीं, इससे भी अच्छा अच्छा फोन अभी हमारे लिस्ट में बचा हुआ है। तो फिर चलिए video में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर तीन।
अपने लिस्ट के तीसरे नंबर पे आता है रेडमी की तरफ से Redmi K50i। जी हाँ दोस्तों, ये फोन पच्चीस हजार के अंडर में एक अच्छा पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन है और ये फोन एक अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन भी है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, चलिए एक एक करके डिटेल्स में जान लेते हैं। स्टार्ट करेंगे डिस्प्ले से, तो इनमें 6.6 इंच का full H D plus LCD display देखने को मिलेगा, जिसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है। साढ़े छह सौ निट्स का पीक ब्राइटनेस भी मिलेगा, जो कि ये चीज ठीक ठाक ही है, जिससे अगर आप इस फोन को धूप वगैरह में भी यूज करते हैं तो आसानी से कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसमें एक सौ चौवालीस हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिया गया है, जो कि ये चीज काफी ज्यादा है एंड गेमिंग फोन में ये चीज मिलना काफी बड़ी बात होता है। तो डिस्प्ले नो डाउट खास करके गेमिंग के लिए यहाँ है। अब बात कर लेते हैं इस फोन का कैमरा का, तो, तो इस फोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। और आप पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर एंड 60 एफपीएस पर।
पर। तो कैमरा जो है ना इस प्राइस रेंज के हिसाब से बढ़िया है, जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी इससे कर सकते हैं। बात कर लेते हैं प्रोसेसर का, तो MediaTek Dimensity eight one hundred वाला एक अच्छा पावरफुल 5G processor मिलेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि यह प्रोसेसर जो है ना फाइव नैनोमीटर पर बना हुआ है, तो इस हिसाब से यह प्रोसेसर काफी पावरफुल है। आप इस फोन में अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। और आपको बता दें कि आठ लाख बीस हजार प्लस इस फोन का अंतुतु स्कोर है, जो कि बीस हजार पच्चीस हजार के प्राइस रेंज के हिसाब से ये स्कोर काफी ज्यादा है। एंड अगर आपको एक अच्छा प्योर गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए पच्चीस हजार के अंडर में, तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और बात करेंगे बैटरी का, तो पांच हजार अस्सी एम एच का बैटरी दिया गया है, जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर को। एंड ये चार्जर आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा एंड आपको अच्छा खासा बैकअप भी मिल ही जाएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो इस फोन में सिक्स जीबी का RAM and one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और आप चाहे तो एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड को इसमें लगा सकते हैं। तो इस फोन का प्राइस को जो है ना बाद में बताएंगे, उससे पहले का डाल लेते हैं इनका फीचर पे भी। तो ये फोन जो है ना पॉलीकार्बोनेट बॉडी के ही साथ आता है, बट इस फोन का डिजाइन वगैरह बढ़िया है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। मुझे तो काफी खूबसूरत लगता है देखने में। और 200 ग्राम इस फोन का वेट है, वेट को लगभग नॉर्मल ही कह सकते हैं। और 8.9 mm का थिकनेस भी है, थिकनेस ठीक ठाक ही है, यानी कि ज्यादा मोटा भी नहीं है और ज्यादा पतला भी नहीं है, एवरेज टाइप का है। और कुछ छोटी मोटी फीचर की बात करेंगे तो 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर्स दिया गया है, इसमें फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो एम आई यू आई थर्टीन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस है। और हाँ, इसमें डेडिकेटेड स्लॉट भी मिलेगा, जिससे आप डबल सिम एंड एक मेमोरी कार्ड को एक साथ लगा सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आखिरी में इस फोन का प्राइस का। तो, तो इस फोन का बेस वेरिएंट को लेने के लिए, यानी कि छह एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट को लेने के लिए फिलहाल के टाइम पे आपको पच्चीस हजार एक सौ के आसपास में देना होगा। अगर आपको पच्चीस हजार रुपया में ही एक अच्छा पावरफुल स्मार्टफोन चाहिए अभी के टाइम पे, तो नो डाउट यह फोन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप इस फोन को भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए video में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर दो।
तो अपने लिस्ट के सेकंड नंबर पे आता है पोको की तरफ से पोको F4 5G। जी हाँ दोस्तों, ये फोन को एक अच्छा प्योर गेमिंग स्मार्टफोन कह सकते हैं, because इसमें जितने भी फीचर जो है ना गेमिंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट फीचर है। तो क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए एक एक करके डिटेल्स में जान लेते हैं। तो ये फोन जो है ग्लास बॉडी के साथ आता है और एक सौ पंचानवे ग्राम इस फोन का वेट है। वेट को लगभग नॉर्मल ही कह सकते हैं, ज्यादा भारी भी नहीं है और ज्यादा हल्का भी नहीं है। और सेवन पॉइंट सेवन एम का थिकनेस है, जो कि काफी पतला सा फोन कह सकते हैं। इस फोन का डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी वगैरह काफी औसम है, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। और कुछ छोटी मोटी फीचर की बात करेंगे तो 3.5 mm वाला हेडफोन जैक मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर्स दिया गया है। इस फोन में फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है। और ये फोन जो है ना एम आई यू आई थर्टीन के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस है। ये तो हो गया इस फोन का कुछ basic feature and other feature. अब बात कर लेते हैं इस फोन का मेन मेन फीचर्स का। तो इस फोन में एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, जो कि 6.6 इंच का फुल एच डी प्लस है, जिसमें 120 हर्ट्ज का screen refresh rate and 360 hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है, जो कि ये चीज गेमिंग के लिए काफी बढ़िया है। एंड अगर आप इस फोन में गेमिंग करते हैं तो वो भी काफी स्मूथली कर पाएंगे। और 1300 नीट्स का पीक ब्राइटनेस भी मिलेगा, जो कि ये चीज काफी ज्यादा है, जिससे आपको सनलाइट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और इसके ऊपर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलेगा एंड HDR ten plus का सपोर्ट भी है। तो डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा, जिससे आपको मूवी देखने में या फिर गेमिंग करने में काफी मजा आएगा। तो बात कर लेते हैं इस फोन का प्रोसेसर का। तो इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 वाला एक अच्छा पावरफुल 5G processor मिलेगा। ये प्रोसेसर जो है ना काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहते हैं तो अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। और आपको बता दें कि छह लाख के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है, जो कि इस प्राइस रेंज के हिसाब से स्कोर काफी ज्यादा है। और बात करेंगे बैटरी का, तो पैंतालीस सौ एमएच का बैटरी दिया गया है, जो कि सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन वाट का चार्जर को। ये चार्जर जो है ना आपके फोन को काफी तेजी से चार्ज करके देगा। तो बात कर लेते हैं इस फोन का कैमरा का। तो इस फोन के बैक साइड तीन कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा 20 मेगापिक्सल का है। पीछे का कैमरा से 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 60 एफपीएस पर एंड 1080p पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पर। कैमरा जो है ना इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफी बढ़िया है। अब बात कर लेते हैं इस फोन का रैम स्टोरेज का। तो, तो इस फोन में जो है ना सिक्स जीबी का रैम एंड one twenty eight GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। ये इस फोन का बेस वेरिएंट है और ये वाला वेरिएंट फिलहाल के टाइम पे आपको मिलेगा अट्ठाईस हजार रुपया में। बट आपको बता दें कि कुछ टाइम पहले ही ये फोन पच्चीस हजार के आसपास में मिल रहा था। I mean अगर आप इस फोन को सेल ऑफर में खरीदेंगे तो पच्चीस हजार तक में यह फोन आपको मिल जाएगा। तो अगर आप इस फोन को भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज चलिए video में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अपने लिस्ट का अगला फोन का।
नंबर एक।
तो अपने लिस्ट के आखिरी एंड सबसे बेस्ट फोन आता है आईक्यू की तरफ से, iQOO Neo six five G। का भी प्राइस पच्चीस हजार से ज्यादा है, बट अगर आप इस फोन को बैंक ऑफर लगाकर खरीदते हैं या फिर सेल में खरीदते हैं तो आराम से पच्चीस हजार के आसपास में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि काफी बार देखा गया है इस फोन पर अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाता है सेल में। I mean पच्चीस हजार के आसपास में मिल ही जाता है ये फोन। क्या कुछ इस फोन में मिलेगा, क्या स्पेसिफिकेशन होने वाला है, चलिए जान लेते हैं। ये फोन भी प्लास्टिक बिल्ड पे ही बना हुआ दिखेगा, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। एक सौ नब्बे ग्राम इस फोन का वेट है एंड एट पॉइंट फाइव mm का थिकनेस है। ये चीज को लगभग नॉर्मल ही कह सकते हैं, I mean average type का है। और डिजाइन वगैरह को आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, मुझे तो अच्छा ही लगा देखने में। इसके अलावा हाइब्रिड स्लॉट मिलेगा, स्टूडियो स्पीकर दिया गया है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलेगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर भी दिया गया है, जो कि ये चीज काफी बढ़िया है। एंड यूजर इंटरफेस की बात करेंगे तो फनटच ट्वेल्व के साथ आता है, जो कि एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस्ड है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस फोन का मेन मेन फीचर्स का। इस फोन में एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, जो कि सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का फुल एच डी प्लस है, जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का screen refresh rate and three sixty hertz का टच सैंपलिंग रेट दिया गया है। ये स्मूथनेस तो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि ये स्मूथनेस गेमिंग के लिए काफी बढ़िया है। एंड तेरह सौ निट्स का पीक ब्राइटनेस भी मिलेगा, जिससे अगर आप इस फोन को धूप वगैरह में भी यूज करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगा। एंड इसमें H D R ten plus का सपोर्ट भी है, तो डिस्प्ले नो डाउट काफी बढ़िया मिलेगा गेमिंग के लिए या फिर कंटेंट वॉचिंग वगैरह के लिए भी। बात करेंगे प्रोसेसर का, तो इस फोन में भी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 870 वाला एक अच्छा पावरफुल 5G processor मिलेगा, जो कि यह प्रोसेसर सेवन नैनोमीटर पर बना हुआ है और साढ़े छह लाख के आसपास इस फोन का अंतुतु स्कोर भी है, जो कि इस प्राइस रेंज के हिसाब से स्कोर काफी ज्यादा है। प्रोसेसर नो डाउट काफी पावरफुल है। अगर आप इस फोन में गेमिंग भी करना चाहते हैं तो अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। बात करेंगे बैटरी का, तो सैंतालीस सौ एमएच का बैटरी मिलेगा, जो कि सपोर्ट करता है एट्टी वाट का चार्जर को। बताया जाता है कि ये चार्जर आपके फोन को आधा घंटा में फुल चार्ज कर देगा, तो ये चीज काफी बढ़िया है। बात करेंगे कैमरा का, तो इस फोन के बैक साइड चार कैमरा मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा भी 64 मेगापिक्सल का है, थर्ड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है एंड फोर्थ कैमरा 2 मेगापिक्सल का है। और सबसे अच्छी बात है कि इनमें डुअल फ्रंट कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि 16-16 मेगापिक्सल का है और इसमें आप 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफपीएस पर। तो नो डाउट कैमरा भी इस फोन का काफी बढ़िया मिलेगा, जिससे आप अच्छा खासा फोटोग्राफी वीडियोग्राफी भी कर सकते हैं। बात करेंगे रैम स्टोरेज का, तो इसमें आठ जीबी का रैम एंड एक सौ जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा और ये इस फोन का बेस वेरिएंट है और ये वाला वेरिएंट फिलहाल के टाइम पे आपको मिलेगा तीस हजार रुपया में। पता है कि तीस हजार रुपया ज्यादा है, बट अगर आप इस फोन को सेल ऑफर में खरीदते हैं तो आराम से पच्चीस हजार के आसपास में ही देखने को मिलता है ये फोन। खैर अब आपके पास पांच ऑप्शन है, आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सा फोन आपके लिए बेटर होगा। आप अपने नीड एंड बजट के अकॉर्डिंग इनमें से किसी भी फोन को ले सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।